Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से UP सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 यानी UP super TET से संबंधित वीडियो है। आप लोगों को बहुत डिमांड था कि सर इस पे वीडियो क्यों नहीं बना रहे। आज आपका डिमांड पूरा हुआ और आज पहला वीडियो आ गया। तो पहले वीडियो में हम आपके जानेंगे सारे क्वेश्चन के आंसर। जैसे मैं आपका पहला प्रश्न देखा जाए तो आपका था सर फी पेमेंट तो हमने कर दिया है लेकिन उससे संबंधित इशू आ रहा है, यानी अभी फाइनल प्रिंट आउट हम नहीं निकल पा रहे हैं। ये कैसा इशू है, इसको मैं अभी सॉल्व कर देता हूं। देखिए, अगर आपने आज फी पेमेंट किया है और आप फाइनल प्रिंट आउट नहीं निकाल पा रहे हैं और वो पेमेंट भी नहीं दिखा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, आप दोबारा प्लीज पेमेंट मत कीजिए, आप 24 घंटा वेट कीजिए, आपका पेमेंट अगली बार जब 24 घंटे हो जाएंगे तो पेमेंट किया हुआ दिखेगा, उसके बाद आप फाइनल प्रिंट आउट निकाल लीजिए। इसके बाद अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। आपने दूसरा क्वेश्चन किया है, अभी स्टार्टिंग में पढ़े तो क्या पढ़े। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि CTET का एग्जाम हमने दिया था और मेरा पेपर वन क्लियर हो जाएगा, क्या हम UP SUPER TET का एग्जाम दे सकते हैं, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सर हम other state के हैं तो क्या इस फॉर्म को भर पाएंगे। इसके बाद अगला भी प्रश्न है कि सर इसका सिलेबस क्या है, कितने घंटे का होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे कि क्या होगा। सारे प्रश्न का जवाब इस वीडियो में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। और पहला जो आपका क्वेश्चन था उसको तो मैंने सॉल्व कर दिया कि अगर आपने फी पेमेंट किया है तो आप प्लीज इशू है उससे संबंधित फी पेमेंट से, तो आपको 24 घंटे वेट करना चाहिए, दोबारा आपको पेमेंट नहीं करना, कुछ नहीं करना, 24 घंटे वेट कीजिए, वो जो भी इशू है खुद ब खुद सॉल्व हो जा रहा है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो आपका था वो था कि अभी स्टार्टिंग में पढ़े तो क्या पढ़ें और सिलेबस क्या है। इसके लिए यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ सहायक अध्यापकों की भर्ती परीक्षा की संरचना एवं विषय वस्तु। चिंता मत कीजिए, इसका लिंक भी मैं दे दूंगा और इसे आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए परीक्षा का समय ढाई घंटे का होगा। पिछली बार जब एग्जाम हुआ था तो ये था आपका कितने देर का, तो ये था आपका तीन घंटे का। इस बार कितने घंटे का होगा, ढाई घंटे का होगा। क्यों होगा, क्योंकि जो भी प्रश्न होंगे इस बार बहुविकल्पीय होंगे, यानी आपको ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे, चार उसके ऑप्शन होंगे, उसी में से आपको टिक करना है। ग्यारह बजे से तेरह तीस बजे तक होगा। पूर्णांक है एक सौ पचास का और प्रश्न का प्रकार है बहुविकल्पीय, प्रश्नों की संख्या है डेढ़ सौ। विषय वस्तु का स्तर है आपका भाषा हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, विज्ञान, गणित, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन, कक्षा बारह स्तर का यानी ट्वेल्थ लेवल तक का पढ़ना है।
शिक्षण कौशल, बाल मनोविज्ञान, सूचना तकनीकी, जीवन कौशल, प्रबंध एवं अभिवृत्ति, डीएलएड पाठ्यक्रम स्तर का। तो ये चीज़ है। इसमें देखा जाए तो सिलेबस जो पिछले साल का था ठीक उसी तरह से दिया गया है। अगर देखा जाए तो 40 प्रश्न आपके कहाँ से होंगे, तो भाषा हिंदी, संस्कृत तथा अंग्रेजी से होंगे। अगर पिछला साल उठा के देखा जाए तो आपके 20 प्रश्न केवल हिंदी से थे, 20 प्रश्न हिंदी से, 30 मतलब अगला 10 नंबर जो था संस्कृत, अगला 10 नंबर देखा जाए तो अंग्रेजी से था। तो ये 20 नंबर हिंदी के हैं। तो मैं सबसे पहले अगर आप बार बार पूछते हैं कि सर स्टार्टिंग में क्या पढ़ें, तो स्टार्टिंग में मैं यही कहूँगा कि आपको हिंदी पे ध्यान देना चाहिए। हम पिछले साल के क्वेश्चन भी देखते हैं। इसके बाद है 10 नंबर का विज्ञान। तो 10 नंबर के विज्ञान पे मैं कहूँगा कि आप बायोलॉजी पे ध्यान दें, यानी किसी और सेगमेंट को छोड़ के ज़्यादा से ज़्यादा आप बायोलॉजी पे ध्यान दें, क्योंकि अगर पिछले साल का क्वेश्चन देखा जाए तो केमिस्ट्री इतने हाई लेवल का था, दो तो प्रश्न थे, उसके बाद वो इतने हाई लेवल के थे कि आप उसको देख के तो मतलब अच्छे खासे जो साइंस के स्टूडेंट हैं उनको भी टिक करने में परेशानी होगी। और जो फिजिक्स के क्वेश्चन थे टोटल न्यूमेरिकल थे, तो मैं कहूँगा कि थोड़ा बहुत अगर आपके पास समय है तो आप किस पे ध्यान दें, तो आप बायोलॉजी पे ध्यान देंगे। और सबसे पहले मैं कहूँगा कि अभी तक आपने तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो सबसे पहले आपको दिमाग लगाना चाहिए किस पे, को हिंदी पे लगाना चाहिए, हिंदी व्याकरण और अपठित गद्यांश पे ध्यान करना चाहिए। हम पिछले ईयर के भी क्वेश्चन देख के उस पर डिस्कस कर लेते हैं ताकि आज कम से कम हिंदी को तो क्लोज किया जा सके इस वीडियो में। वीडियो लंबा होगा लेकिन हम चाहते हैं कि आप पास हो, वीडियो बने तो आप पास जरूर हो। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं तो आगे यहाँ आप देख सकते हैं गणित। गणित पे भी मैं यही कहूँगा कि गणित आपको देखना चाहिए। हिंदी के बाद आपको ज़्यादा ध्यान देने वाली चीज़ है तो वो है आपका गणित। गणित पे भी ध्यान देना चाहिए और प्रीवियस ईयर के जो भी क्वेश्चन आए हैं उसे सॉल्व करके जरूर देखना चाहिए। इसके बाद सामाजिक अध्ययन है, उसके बाद शिक्षण कौशल है, बाल मनोविज्ञान है, और इसके बाद देखा जाए तो सामान्य ज्ञान और सामयिक घटनाएं हैं यानी जो करंट हैं उससे संबंधित तीस प्रश्न आएंगे, इसको भी थोड़ा बहुत देखना चाहिए। इसके बाद है आपका तार्किक ज्ञान। तो ये आपके सिलेबस थे, इसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, नहीं को लिंक दे दूंगा, आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद आगे देखते हैं तो ये भी है आपका जीवन कौशल, प्रबंध एवं अभिवृत्ति। यहाँ पे क्वेश्चन कुछ आ रहे हैं ये दस नंबर के, इसे भी आप देखना चाहें देख सकते हैं। मात्र पांच क्वेश्चन आएंगे आपके किससे, सूचना तकनीकी से। तो सूचना तकनीकी को भी देख सकते हैं, इसमें कंप्यूटर के पांच प्रश्न हो सकते हैं, तीन प्रश्न हो सकते हैं और इसी से संबंधित तीन चार पांच प्रश्न होंगे, यानी मैक्सिमम आपको इस पे ध्यान देने की उतनी जरूरत नहीं है। आपको सबसे पहले हिंदी क्लोज करना चाहिए, उसके बाद मैथ क्लोज करना चाहिए, फिर हम नेक्स्ट वीडियो में आएंगे तो आपको बताएंगे क्या चीज़ देखना चाहिए। इसके साथ ही पांच प्रश्न आपके रीजनिंग से भी होंगे। तो रीजनिंग के मेरा एक वीडियोस है, बहुत पुराना वीडियोस है, अगर मैं कोशिश करता हूं कि उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूं, वहां से आप एक बार देख लीजिएगा, बहुत ईजी स्टेप में बताया गया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है जो मैं अभी बना रहा हूं और इस पे लाइक्स कमेंट्स आते हैं तो मेरे वीडियो सुपर टेट के लिए बनने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद देखा जाए तो प्रश्न पत्र अंग्रेजी एवं हिंदी दोनों भाषाओं में होगा।
इसके बाद आपका अगला प्रश्न था कि सर other state वाले इस फॉर्म को भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं निवास में लिखा है ऐसे अभ्यर्थी आवेदन हेतु पात्र होंगे जो भारत के नागरिक हो, यानी जो भारत के नागरिक हो वो इस फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही एक कंडीशन लगाया गया है। कंडीशन क्या है, तथा या तो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हो, यानी वो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हो तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, नहीं तो इसके अलावा क्या किया जा सकता है कि आवेदन की तिथि के पूर्व, आवेदन की तिथि के पूर्व उत्तर प्रदेश में निरंतर पांच वर्ष से अस्थायी रूप से निवास कर रहे हो। यानी अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी नहीं भी हैं, other state के हैं तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कंडीशन आपके साथ ये होना चाहिए कि आप अस्थायी रूप से यूपी में वहां पांच साल से लगातार यूपी में रह रहे हो, यानी यूपी के निवासी हो, पांच साल के वहां का निवास का सर्टिफिकेट है पांच साल का और वहां पे अस्थायी रूप से आप रह रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित प्रारूप पर समक्ष स्तर से निर्गत निवास प्रमाण पत्र चयन या सत्यापन के समय चयन समिति के समक्ष प्रस्तुत किया जाना अनिवार्य होगा। ये भी चीज़ है कि वहाँ जो आपका निर्गत निवास प्रमाण पत्र है वो चीज़ आपको देना होगा जब आपका चयन होगा, यानी जब आपकी नियुक्ति होगी तो आपको ये चीज़ देना होगा। तो ये भी आपका प्रश्न क्लियर हो गया कि अगर आप other state के हैं तो कैसे भर सकते हैं, यानी अगर आप यूपी में पांच साल से रह रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इसके बाद दो प्रश्न आपके और बचते हैं। एक प्रश्न आपका कि सर स्टार्टिंग में पढ़ें तो क्या पढ़ें, ये चीज़ आपने बार बार पूछा था और मैंने इस वीडियो में भी बोला है कि कम से कम हिंदी को तो मैं जरूर क्लोज कर दूं इस वीडियो में। इसके बारे में चलिए अभी चर्चा करते हैं। इसके साथ ही एक और प्रश्न की चर्चा करेंगे कि सर सीटेट का एग्जाम मैंने इसी साल दिया है, यानी जो अभी सीटेट का एग्जाम हुआ वो चीज़ मैंने दिया और पेपर वन में 105 मार्क्स आ रहे हैं। मैंने Hindi Club के आंसर की से भी मिलाया है, 105 110 आ रहे हैं। तो मैक्सिमम मैंने बोला था कि एक दो नंबर पांच नंबर तक वो चेंज हो सकता है, इससे ज़्यादा तो नहीं होना चाहिए। तो इस तरीके से अगर नंबर आ रहे हैं तो सर क्या हमें करना चाहिए, क्या हो रहा है, इसका कुछ अपडेट न्यूज़ बताइए। तो सबसे पहले चलिए इसी के बारे में चर्चा कर लेते हैं, यानी सीटेट अभ्यर्थी दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, उसके बारे में क्या अपडेट न्यूज है उसे एक बार देख लेते हैं। सीटीईटी छात्रों को आवेदन की छूट पर याचिका, ये मेरठ का न्यूज है। 6 जनवरी को प्रस्तावित शिक्षक भर्ती परीक्षा में आवेदन के लिए सीटीईटी में शामिल हुए छात्र छात्राओं को भी आवेदन करने की छूट देने के लिए इलाहाबाद हाईकोर्ट में रीट दायर की गई है। कहां दायर की गई है रीट? तो इलाहाबाद हाईकोर्ट में। केसरीनाथ पांडे के नाम से दायर इस याचिका में केंद्रीय विद्यालय की तर्ज पर हाल में सीटीईटी में शामिल छात्रों को भी यूपी शिक्षक भर्ती में आवेदन का मौका देने की अपील की गई है। केवीके सीटीईटी देने वाले छात्रों को सशस्त्र आवेदन का मौका दिया है।
रीट पर मंगलवार को सुनवाई होने की उम्मीद है। तो इसका दूसरा बड़ा न्यूज़ देखा जाए तो मंगलवार को सुनवाई होने की उम्मीद जताई जा रही है रीट पर। वेद प्रकाश निमेश के अनुसार जब केंद्रीय विद्यालय संगठन केवीएस अपनी भर्ती परीक्षा में सीटीईटी में बैठने वाले छात्रों को आवेदन का मौका दे सकता है तो फिर उत्तर प्रदेश के शिक्षक भर्ती में ऐसा क्यों नहीं हो सकता। वेद प्रकाश के अनुसार अंतिम चयन के वक्त जिन छात्रों का रिजल्ट क्लियर होगा उसे शामिल कर लिया जाए, लेकिन फिलहाल ऐसे छात्रों को मौका मिलना चाहिए। तो इसमें जो विशेष है वो मैं आपको फिर से बता देता हूं कि हाई, इलाहाबाद हाईकोर्ट में रीट दायर की गई है जिसकी सुनवाई मंगलवार को हो सकती है। उसके बाद स्पष्ट हो पाएगा कि ये लोग फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। इसके साथ ही आपका एक और प्रश्न होगा कि सर लास्ट डेट कब तक है, यानी इस फॉर्म को भरने के लिए जो सुपर टेट यूपी में हो रहा है उसका लास्ट डेट क्या है। तो लास्ट डेट भी मैं बता दे रहा हूं, लास्ट डेट है आपका 20 दिसंबर। 20 दिसंबर तक इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। और आपका अगला प्रश्न है कि सर अभी स्टार्टिंग हमको करना है सुपर टेट के लिए, अभी स्टार्टिंग करें तो कैसे करें, क्या पढ़ें स्टार्टिंग में, चलिए उसकी भी चर्चा करते हैं। इसके लिए हमें देखना होगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, तो चलिए देखते हैं उसे। ये पिछले साल जब एग्जाम हुआ था सुपर टेट का, उसका क्वेश्चन पेपर है, उसे आप देख सकते हैं। और इसमें जो विशेष है, आज हिंदी के बारे में मुझे बताना है तो मैं हिंदी को ही देखूंगा। और ये आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन नहीं थे, ऑब्जेक्टिव टाइप कहने का मतलब इसमें ऑप्शन नहीं दिए गए थे और ये तीन घंटे का था। अब इस बार जो एग्जाम होगा वो कितने घंटे का होगा, ढाई घंटे का होगा और आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इसमें देखा जाए तो ये आपका अपठित गद्यांश है, इसे ध्यानपूर्वक पढ़ के आंसर देना था आपको। और ये देख सकते हैं, इसके बाद आपको अपठित पद्यांश भी था, उससे पढ़ के आपको आंसर देना था। तो ये चीज़ कैसे आएंगे आपको इसी तरीके से पूछे जा सकते हैं। लेकिन इसमें एक और बात मैं बता दूं कि जो भी पद्यांश या गद्यांश है इसको पढ़ने के बाद आप ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो थोड़े से सरल हो जाएंगे, तो एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा जो गद्यांश और पद्यांश है। निश्चित ही आपने किया होगा क्योंकि आप सी टेट या यूपी टेट दे रहे होंगे तो इसे आपने जरूर देखा होगा। एक दो और आप पैसे जरूर बना के सॉल्व कर लीजिएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, चौराहा में कौन सा समास है, ये शॉर्ट ट्रिक्स द्वारा सॉल्व किया जा सकता है। Hindi Club पे इसका वीडियो बनाया जा चुका है, आप उसे देख सकते हैं, नहीं तो अभी हम अपडेट कर देते हैं। जो Hindi Club के शुरू से फॉलोअर हैं वो समास आराम से टिक कर सकते हैं कि कौन सा ये समास है। बहुत ही ट्रिकी तरीके से इसे समझाया गया, एक ही वीडियो में आपको समास, संधि, अलंकार तीनों समझाया गया है। वो वीडियो आपको पता होगा कहाँ है, नहीं तो मैं दोबारा उसे अपडेट कर दे रहा हूं। इस वीडियो के बाद तुरंत बाद मैं संधि, समास और अलंकार जो भी इस वीडियो में है महत्वपूर्ण शॉर्ट ट्रिक्स वो एक साथ में अपलोड कर रहा हूं कुछ ही समय बाद इस वीडियो के, उसे आप जरूर देख लीजिएगा। इसके बाद है कि जिनके हाथ में चक्र हो एक शब्द क्या है, यानी इसके लिए एक शब्द यूज होता है वो क्या है, तो ये भी प्रश्न पूछा गया है। तो इसका मतलब अनेक शब्दों के लिए एक शब्द जो आता है उसे आपको देखना होगा। मैं कोशिश करूंगा कि उसके लिए भी वीडियो लेके आऊं, अगर नहीं भी लेके आता हूं तो आपके पास निश्चित ही कोई भी ग्रामर का बुक है वहां से देख लीजिएगा, जो भी इंपॉर्टेंट है उसे देख लीजिएगा, दो मिनट का काम है। इसके बाद चलते हैं तत्सम। तत्सम तद्भव पे भी हमारा एक वीडियो जा चुका है, उसे आपने देखा होगा, तो निश्चित ही एक सेकंड का काम है, इसे तुरंत आप टिक कर सकते हैं। अगर कंघी लिखा है चाहे इसके जो भी शॉर्ट ट्रिक्स हैं उसे आप टिक कर सकते हैं। तत्सम तद्भव भी आपको देखना पड़ेगा। Hindi Club पे भी इसके वीडियोज आ चुके हैं, उसे आप देख लीजिएगा। इसके बाद विलोम शब्द, विलोम शब्द भी आप देख सकते हैं, कोई भी बुक होगा आपके ग्रामर का उसे एक बार देख लीजिएगा। ये मात्र कुछ सेकंड के हैं, यानी हिंदी जो 20 नंबर के जो प्रश्न पूछे गए हैं लगातार आप देख सकते हैं, 20 नंबर के जो प्रश्न हैं उसे आराम से आप कर सकते हैं बिना देरी के हुए, यानी एक बार आप कंसेप्ट क्लियर कर लीजिएगा, दोबारा देखने की जरूरत नहीं होगा। 20 में से 18 कहीं नहीं जाएंगे आपका, 20 में से 18 फिक्स हो जाएंगे। तो सबसे पहले मैं कहूंगा हिंदी को ही देखना चाहिए। इसके बाद कारक की चर्चा की गई है, यहाँ पे देखा जाए तो वाक्य की चर्चा की गई है, ये दो दो मिनट का काम है। इसके बाद आपका ये है अलंकार की चर्चा, इस पे भी हमने वीडियो बनाया है अलंकार का, एक ही वीडियो में है, अलंकार आपको मिल जाएगा, समास मिल जाएगा और आपका संधि मिल जाएगा अगर संधि से भी प्रश्न होते हैं तो। इसके बाद क्रिया भी है, अकर्मक और सकर्मक क्रिया, ये बहुत ही छोटा सा पॉइंट है, उसे एक बार देख लीजिएगा, वो चीज आपका तुरंत ही क्लियर हो जाएगा। मतलब कोई ऐसा काम जो कर्ता पे प्रभाव डालता है उसे क्या कहते हैं, आपको याद है? याद है तो कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए ताकि हम भी पहचाने कि आपका हिंदी ठीक है। इसके बाद देखा जाए तो रस भी आपको देखना पड़ेगा, उपसर्ग और प्रत्यय भी देखना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं उपसर्ग पूछा गया है, लेकिन इसके लिए आपको प्रत्यय भी देखना पड़ेगा। इस तरह के प्रश्न देख लीजिए, ये प्रीवियस ईयर के प्रश्न हैं, यहाँ देखिए प्रत्यय के भी है, तो इस तरह के प्रश्न आपको पूछे जा रहे हैं, तो इसी तरीके से प्रश्न आएंगे आपके। वाच्य भी आपको देखना पड़ेगा। ये तद्भव शब्द है, तद्भव शब्द क्या है, सृष्टि का तद्भव शब्द क्या है, तो इस तरह के भी प्रश्न आएंगे तो आप आराम से टिक कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस एक बार रिवीजन करना होगा, कुछ ज़्यादा नहीं करना है, आप आसानी से इसे कर सकते हैं। इसके बाद देखा जाए तो काला सागर में कौन सी संज्ञा है, प्रधानमंत्री में कौन सा समास है, तो ये थे आपके 20 क्वेश्चन केवल किससे थे, हिंदी से। तो मैं सबसे पहले कहूँगा कि ग्रामर सेक्शन से बहुत ज़्यादा प्रश्न है इसमें और निश्चित ही आप कर सकते हैं, और मुश्किल से एक से दो दिन में पूरा ग्रामर आपका खत्म हो जाएगा। बहुत सारे पॉइंट्स हमने क्लियर किए हैं, आप उसे एक बार देख लीजिए। और ये ऑब्जेक्टिव टाइप के आएंगे तो ये बहुत ही आसान हो जाएगा। ऐसे सब्जेक्टिव में आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, वन लाइनर ये क्वेश्चन है, यानी इसका क्वेश्चन दिया गया उसका एक लाइन में आंसर होगा, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट हो जाते हैं। लेकिन अगर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं तो बहुत ही आसान हो जाएंगे। इसके लिए आपका है कि कंसेप्ट को क्लियर कीजिए, तुरंत आंसर दे सकते हैं।
इसके बाद देखा जाए तो इंग्लिश का है, इंग्लिश का भी वैसे ही है, लेकिन चर्चा करेंगे हम अगले वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो भी थोड़ा सा लंबा हो गया है। और हमें ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और मैं इसके साथ ही लास्ट टाइम जाते समय भी आपसे कह रहा हूँ कि आप साइंस में बायोलॉजी पे ज़्यादा फोकस करें। ऐसा नहीं है कि आप केमिस्ट्री और फिजिक्स छोड़ ही दें, नहीं, उसको देखिए, लेकिन एक दिन में आप दो से तीन घंटे काफ़ी हैं, उसको एक बार देख के खत्म कीजिए, याद करने की जरूरत नहीं है, एक बार केवल थ्रोली पढ़ते हुए चले जाइए और खत्म कर दीजिए। अगर आपके पास टाइम होगा तो ट्वेल्थ लेवल देख सकते हैं, शुरू से लेकर ट्वेल्थ लेवल, तब तो ठीक है। लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आपको पूरी रणनीति के साथ इस जो भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सारे टॉपिक को क्लियर करना होगा। यानी ये सारे टॉपिक को चूज करेंगे, यानी अगर वाक्य पूछेगा तो आपसे पूछा जा सकता है मिश्र वाक्य क्या होता है, प्रत्यय टच करेगा तो उपसर्ग भी टच किया हुआ है, तद्भव भी टच किया हुआ है, सारे चीज को ये टच करते हुए आगे बढ़ेंगे। यानी ग्रामर के प्रत्येक सेक्शन को आपको देखना होगा। हो सकता है छंद नहीं पूछा है तो छंद भी पूछा जा सकता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आपको एक एक पॉइंट देखते हुए, एक एक टॉपिक देखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। यानी आप अगर हिंदी के लिए डेट रखे हैं तो उस दिन हिंदी पूरा डे हिंदी को देखिए और हिंदी को एक तरह से कंप्लीट कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ दिन में हिंदी कंप्लीट हो जाएंगे। मेरे वीडियोस हैं और आपके पास कोई हिंदी का ग्रामर भी होगा उसे देख के क्लियर कर लीजिए, हिंदी खत्म। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम मैथ लेके आते हैं, मैथ भी एक दिन में हम खत्म करेंगे। और जो भी इसमें टॉपिक है जो आपको नहीं मिल रहे हैं, चाहे उसके शॉर्ट ट्रिक्स नहीं मिल रहे हैं, कॉमेंट बॉक्स है ना, कमेंट बॉक्स कीजिए, हम लेके आएंगे आपके लिए वीडियो। और बहुत डिमांड था तो आज डिमांड आपका पूरा हुआ। और मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि अगर आप एक रणनीति के साथ, एक रणनीति के साथ करते हैं तो निश्चित ही आप सुपर टेट हो क्या कोई भी टेट हो आप क्रैक कर सकते हैं। लेकिन रूल जरूर फॉलो कीजिएगा। एक, एक इसके साथ ही मैं एक और क्वेश्चन बताता हूं कि ये जो यूपी टेट है या UP SUPER TET है, इसमें आपको थ्योरी से ज्यादा प्रश्न आते हैं, मतलब अप्लाइड मोड के कम प्रश्न होते हैं, थ्योरी से ज्यादा होते हैं। तो इस पे बेसिक रूप से, विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि जो भी प्रश्न होंगे वो अप्लाइड मोड के कम होके थ्योरी बेस्ड होते हैं, तो थ्योरी पे हम ज्यादा ध्यान दें। और मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास होगा कि आपके जितने प्रश्न होंगे सारे प्रश्नों का हल मैंने इस वीडियो में दे दिया है। और ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट में हमें भी बताएं, कोई टॉपिक भी प्रॉब्लम हो तो हमें ज़रूर बताएं, हम कोशिश करेंगे सॉल्व करने का। और मे बी अगर ये लोगों को पसंद आता है तो इसका दूसरा यानी अगला भाग भी हम जरूर लेके आएंगे। Okay, thanks for watching this video. फिर हमें दीजिए अब विदा। Okay, bye bye.
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।